हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप सभी लोग। आज हम इस वीडियो में हमारा Marathi का चैप्टर 14 करेंगे जिसका नाम है Appajinche chatury। इसका हम आज क्वेश्चन आंसर करने वाले हैं, ठीक है। इसके लिए आप वीडियो आखिरी तक जरूर देखना। तो पहला क्या है, जो देखो इसमें शब्दार्थ, इसमें फर्स्ट क्या है चतुर। चतुर मतलब क्या होता है, हुशार, बुद्धिमान, मतलब इंटेलिजेंट आप बोल सकते हो। फिर क्या है चतुराई, मतलब हुशारी, बुद्धिमत्ता, चातुर्य, ठीक है। ये भी सेम इसका मत-, मतलब होता है इंटेलिजेंट आप बोल सकते हो। फिर देखो थर्ड में आपको क्या है चवदार। चवदार मतलब क्या होता है चविष्ट, मतलब आप बोल सकते हो टेस्टी, डिलीशियस। उसको, उसके बाद फोर्थ में क्या आस्वाद, मतलब क्या होता है चौ चाखणे, मतलब टेस्ट, ओके। अब आगे देखो क्या आपको फिफ्थ में जलद। जलद मतलब क्या होता है वेगवान, मतलब कि फास्ट आप बोल सकते हो, ओके। फिर क्या देखो वाहतूक। वाहतूक मतलब क्या होता है दळणवळण, मतलब आप बोल सकते हो यात्रा करना, ट्रैवल करना, ओके। अब देखो आपको सेवेंथ में क्या है कुजून, मतलब कि नासून, खराब, आप बोल सकते हो कि सड़ जाना, खराब हो जाना। फिर क्या बी, बी मतलब क्या है बियाने, मतलब कि आप बोल सकते हो सीड्स, ठीक है, बीज। नाइन्थ में क्या है निकृष्ट, मतलब वाइट, हल्के या दर्जाची, मतलब कि आप बोल सकते हो कि लो क्वालिटी का, ठीक है। अब देखो आगे आपको क्या है टेंथ में, टेंथ में यहाँ पर आपको दिया गया मध्यम। मध्यम मतलब क्या है मधली, मतलब मीडियम। उत्कृष्ट मतलब क्या है उत्तम, मतलब कि बहुत ज़्यादा, अ, बेस्ट आप बोल सकते हो, एक्सीलेंट क्वालिटी, ठीक है। फिर क्या है लवचूक, मतलब कि नाजुक, वाकनारी, मतलब आप बोल सकते हो फ्लेक्सिबल, ठीक है। थर्टीन में क्या आपको अफवाह, मतलब क्या होता है वंध्यता, खोटी बातमी, मतलब कि र्यूमर्स आप बोल सकते हो, ठीक है। अ, फोर्टीन में क्या है हित, मतलब कल्याण, ओके, बेनिफिट आप बोल सकते हो। फिर क्या है आपको फिफ्टीन में खातरी, मतलब विश्वास, ओके। अब देखो सिक्सटीन में आपको लास्ट क्या है पुरावा, क्या है इसका मतलब दाखला, मतलब कि प्रूफ, सबूत आप बोल सकते हो, ओके। अब देखो आगे क्या आपको प्रश्न नंबर 2 में यहाँ पर बोल रहे हैं एक दोन वाक्यांत उत्तरे लिहा, ठीक है। पहला क्या देखो अप्पाजीनी बैलगाडीत कशाचे पीक घ्यायला लावले, क्या यहाँ पर बोल रहे हैं, यहाँ पर आपको बोल रहे हैं कि अप्पा जी ने बैलगाड़ी पर कौन सा बीज लगाने बोला, तो आपका उत्तर क्या है अप्पाजीनी बैलगाडीत कोबीचे पीक घ्यायला लावले। क्या बोले कि अप्पा जी ने बैलगाड़ी पर कोबी मतलब कैबेज का जो बीज था वो लगाने के लिए बोला, ठीक है। सेकंड क्या उत्कृष्ट दर्जाची मूर्ति कोणती, क्या बोल रहे हैं कि जो उत्कृष्ट दर्जे की थी, मतलब कि जो सबसे बेस्ट, जो सबसे बेस्ट क्वालिटी की थी वो कौन सी मूर्ति थी। तो आप उत्तर में क्या लिखोगे जिच्या कानात घातलेली तार तिथेच अडकून पडली ती उत्कृष्ट दर्जाची मूर्ति होती। क्या बोल रहे हैं कि जिस मूर्ति के कान में वायर जाकर, तार जाकर अटक गया, ठीक है, उसके, अ, मुंह से बाहर नहीं निकला, तो वो मुंह से और दूसरे कान से बाहर नहीं निकला, तो वो जो मूर्ति थी वो सबसे बेस्ट क्वालिटी की थी। थर्ड क्या है कलिंगचा राजा संतुष्ट का झाला, क्या बोले जो कलिंग राज के राजा थे उन्हें संतुष्टि किस बात से हुई। उत्तर क्या है यहाँ पर अप्पाजींनी तीनही मूर्तीचा दर्जा ओळखला। क्या बोले? अप्पा जी ने तीनों मूर्ति जो थी उनके किसकी क्या क्वालिटी है ये बता दिया कि कौन सी किस क्वालिटी की, कौन सी लो क्वालिटी की, कौन सी मीडियम, कौन सी बेस्ट। ठीक है, तो क्या बोले यहाँ पर? म्हणून कलिंगचा राजा संतुष्ट झाला। क्या बोले? इसलिए जो कलिंग का राजा था वो संतुष्ट हो गया। ठीक है, अब आगे चलते हैं। प्रश्न नंबर थ्री में आपको क्या बोल रहे हैं? तीन चार वाक्यांत उत्तरे लिहा। यहाँ पर आपको बोले कि तीन से चार वाक्य में उत्तर लिखना है। पहला क्या है? अप्पाजीनी ताजी कोबी कलिंग देशाकडे कशी पाठवली। क्या बोले? अप्पा जी ने ता, जो ताज़ी गोभी थी वो कलिंग राज राज में कैसे भेजी? क्योंकि देखो कलिंग राज बहुत दूर था, अगर गोभी गोभी लेके जाते तो रास्ते में ही सड़ जाती, तो कैसे किया? अप्पाजीनी बैलगाडीत गाडीवानाला बसण्यापुरती जागा सोडून बाकीच्या जागेत भरायला सांगितली। क्या बोल रहे हैं यहाँ पर? यहाँ पर देखो आपको आएगा बाकी जागेत माती भरायला सांगितले। ठीक है, क्या बोले? अप्पा जी ने बैलगाड़ी पर जो बैलगाड़ी चलाने वाला है उसके लिए जगह छोड़ी बैठने के लिए और बाकी जगह पर मिट्टी भरने बोला। ठीक है, मातीत कोबीचे बी पोर पेरले। यहाँ पे देखो आपको बोल रहे हैं कि और उस मिट्टी में जो बैलगाड़ी पर मिट्टी डाली थी उस मिट्टी में गोभी का बीज डालने के लिए बोला। रोज कोबीच्या रोपांनी पाणी द्यायला गाडीवानाला सांगितले। क्या बोल रहे हैं? और हर रोज़ जब वो यात्रा करते हुए कलिंग राज जाएगा तो रास्ते में उस बैलगाड़ी चलाने वाले को रोज़ उस गोभी के बीज में पानी डालना है। ठीक है, गाडी कलिंगला पोहोचायला तीन महीन्याचा काळ होता। क्या यहाँ पर बोले कि जो गाड़ी है वो कलिंग राज पहुँचने का उसका टाइम तीन महीने का था। ठीक है, तीन महीने में वो गाड़ी पहुँचती, वो बैलगाड़ी। कलिंग देशात पोहोचेपर्यंत पोहोचेपर्यंत कोबी तयार झाले। क्या बोले यहाँ पर कि कलिंग देश पहुँचते पहुँचते ये जो बीज था अब ये गोभी में गोभी में तैयार हो गया था। अशा प्रकारे अप्पाजीनी ताजी कोबी कलिंग देशाकडे पाठवली। क्या बोले? इस प्रकार अप्पाजी ने ताज़ी गोभी कलिंग राज में भेजी। ठीक है, अभी चलते हैं आगे। प्रश्न नंबर टू में हमें क्या दिया गया है? यहाँ पर देखो क्या बोले, कलिंग कलिंगच्या राजाने अप्पाजींची दुसऱ्यांदा कशी परीक्षा घेतली। क्या बोले यहाँ पर कि जो कलिंग के राजा थे उन्होंने अप्पा जी की जो दूसरी परीक्षा थी वो कैसे ली। तो क्या है आपका उत्तर? कलिंगच्या राजाने एकसारख्या दिसणाऱ्या तीन मूर्ती आणल्या। क्या बोल रहे? कलिंग के जो राजा थे उन्होंने एक जैसे दिखने वाली तीन मूर्ति लाई। राजा अप्पाजींना म्हणाला, यांतील एक मूर्ती निकृष्ट, दूसरी मध्यम व तीसरी उत्कृष्ट दर्जाची आहे। क्या बोले कि और उसके बाद जो राजा थे उन्होंने बोला कि जो मूर्ति है इसमें से एक मूर्ति जो है वो लो क्वालिटी की है, एक मध्यम मतलब मीडियम क्वालिटी की है और जो तीसरी है वो उत्कृष्ट, वो एकदम हाई क्वालिटी की है, एकदम बेस्ट क्वालिटी की है। यांतील उत्कृष्ट कोणती ती मला सांगा। और क्या वो बोले कि इसमें से सबसे बेस्ट क्वालिटी की कौन सी है वो मुझे बताओ, क्योंकि दिखने में सब एक जैसी थी। अशा प्रकारे कलिंगच्या राजाने अप्पाजींची परीक्षा घेतली। क्या बोले, इस प्रकार से कलिंग के राजा ने अप्पाजी की परीक्षा ली, टेस्ट लिया। ठीक है। थर्ड क्या अभी, मूर्तीच्या कानात घातलेली तार तोंडातून बाहेर येते, याचा अप्पाजींनी कोणता अर्थ लावला? क्या बोल रहे कि मूर्ति के कान में जब वायर डाला तो क्या हुआ, उसके मुंह से वो वायर बाहर आ गया। तो इसका मतलब, इसका अर्थ अप्पाजी ने क्या बताया? तो देखो यहाँ पर उत्तर में क्या दिया गया है। यहाँ पर आपको बोल रहे हैं कि मूर्तीच्या कानात घातलेली तार तोंडातून बाहेर पडली, ती निकृष्ट मूर्ती असा अप्पाजींनी निर्णय दिला। क्या बोल रहे हैं कि जब मूर्ति के कान में अप्पाजी ने वायर डाला, तार डाला, तो वो उसके मुंह से बाहर आ गया। तो अप्पाजी ने बोला कि ये निकृष्ट मतलब ये लो क्वालिटी की मूर्ति है, ऐसा अप्पाजी ने निर्णय दिया। एखादा माणूस अफवा ऐकतो आणि त्याच्या खरेखोटेपणा पडताळून ना पाहता दुसऱ्या दुसऱ्यांना सांगतो तेव्हा त्यांचे व समाजाचे हित होते ना, होत नाही, असा याचा अर्थ अप्पाजी ने लावला। क्या बोले कि जो इंसान होता है जब कोई बात, कोई अफवाह सुनता है तो उसको बिना वेरीफाई किए, उसका बिना सच जाने वो क्या करता है, दूसरों को बोलने लगता है। तो ऐसे ना समाज का हित होता है, ना समाज का भला होता है, ना उस इंसान का होता है। तो इसका अर्थ अप्पाजी ने ये बताया। ठीक है, अभी देखो आगे क्या दिया गया, फोर्थ में आपको क्या है, Appajinच्या मते उत्तम माणूस कोणता? क्या बोले, अप्पाजी के हिसाब से सबसे जो अच्छा इंसान है वो कौन था? अप्पाजी म्हणतात अफवा ऐकल्यावर जो माणूस दुसऱ्या कानाने सोडून देत नाही किंवा लगेच दुसऱ्यांना सांगत नाही, उलट तो अफ तो अफवेच्या खरेखोटेपणाची खात्री करून घेतो आणि आपण जे ऐकले ते पुराव्याशिवाय सांगत नाही, तो उत्तम माणूस होय। क्या यहाँ पर बोल रहे हैं कि अप्पा जी ने बोला कि अफवाह सुनने के बाद जो इंसान दूसरे के कान में वो अफवाह डालता नहीं है, तुरंत दूसरों से बोलता नहीं है, और वो जो भी अफवाह सुना है बिना उसका सच जाने किसी से वो बात बोलता नहीं है, तो वो इंसान सबसे अच्छा होता है। ठीक है, अब आगे चलते हैं। देखो फोर्थ में क्या है आपको विरुद्धार्थी शब्द, इसमें हमें अपोजिट वर्ड्स लिखने हैं। हित का क्या है अहित, अवघड का क्या है सोपे, उसके बाद देखो क्या निकृष्ट का क्या है उत्कृष्ट, कीर्ति का अपकीर्ति। ठीक है, अब आगे चलते हैं, देखते हैं अगले प्रश्न में क्या हमें दिया गया है। खाली दिलेल्या उदाह उदाहरणाप्रमाणे चौकटे पूर्ण करा, चौकट पूर्ण करा। तो देखो यहाँ पर क्या बोल रहे हैं कि यहाँ पर जो दिया गया है उदाहरण, हमें इस तरीके से बाकी पूरा करना है, बाकी फिल करना है। ठीक है, ये गाड़ी का है गाड़ीवान, फिर क्या है, चतुर का है चतुराई। फिर खरा से क्या हमें खरेपना। फिर धन का हम कैसे लिखेंगे, ये धनवान हमें दिया गया है तो इसका हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, धन, ठीक है। फिर यहाँ पे हमें महाग दिया गया है तो हम क्या लिखेंगे, महंगाई। फिर यहाँ पे साध हमें सादेपना दिया है, हम लिखेंगे साधा। फिर क्या यहाँ पर हमें दिया हुआ है दयावान, हम यहाँ पर लिखेंगे दया। फिर हमें यहाँ पे दिया गया है स्वस्थाई, हम यहाँ पे लिखेंगे स्वस्थ। फिर हमें यहाँ पे दिया गया है शहाड़पना, हम लिखेंगे शहाड़ शहाड़ा, ठीक है। फिर हमें भी दिया गया है बल, हम लिखेंगे बलवान। हमें यहाँ पे दिया गया है नवलाई, हम लिखेंगे नवल। यहाँ पे भोड़ा, हम लिखेंगे भोड़ेपना, ठीक है। इस तरीके से आपको फिल करना है। चलो भी आगे चलते हैं प्रश्न नंबर सिक्स में। क्या बोल रहे हैं, खालील शब्द वाचा व समझून घ्या। यहाँ पर बोल रहे हैं ये शब्द देखो और समझ के लो, ठीक है। पहला क्या चतुर, तो इसका क्या है चातुर्य, चोरी का है चौर्य, क्रूर का है कौर्य, शूर का है शौर्य, सुंदर का है सौंदर्य, धीर का है धैर्य, ठीक है, क्लियर। अब चलते हैं हम प्रश्न नंबर सेवन पे। देखो प्रश्न नंबर सेवन में क्या है, खालील शब्द, शब्द आना तो ती ते शब्द लावून लिंग ओळखा। तो देखो हमें यहाँ पे तो ती ते लगा के ये शब्द जो दिए गए हैं इनका लिंग हमें बताना है। तो देखो यहाँ पर क्या है, ती दरी तो क्या है स्त्रीलिंग, ते पान ये क्या है नपुंसक लिंग, फिर क्या है ते पुस्तक ये क्या है नपुंसक लिंग, फिर क्या है तो माठ ये क्या है पुल्लिंग, तो लाडू क्या है पुल्लिंग, ती वही ये क्या है स्त्रीलिंग, ठीक है। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर एट पर। देखो क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, तुमच्या मित्राच्या मैत्रिणीच्या चतुरपणाचे कौतुक झाल्याचा प्रसंग घरी व वर्गात सांगा। क्या बोल रहे हैं यहाँ पर कि तुम अपने मित्र अपने दोस्त की जो चतुराई है वो घर और अपने स्कूल में बताओ, ठीक है। तो क्या है देखो, आज रस्त्याने जात असता एक तरुण मुलगा कानात हेडफोन हेडफोन घालून मोबाईलची गाणी ऐकत रस्ता पार करत होता। क्या बोल रहे हैं कि आज रास्ते में एक लड़का कान में हेडफोन लगाकर मोबाइल यूज़ करते हुए वो रास्ता क्रॉस कर रहा था, रोड क्रॉस कर रहा था। त्याने डावी व उजवीकडे गाडी येताना पाहिलेच पाहिलेच नाही। क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर बोल रहे हैं देखो कि वो जो लड़का था बिना दाएं बाएं देखे वो उसको गाड़ी बिना दाएं बाएं देखे वो रास्ता क्रॉस कर रहा था, ठीक है। तेवढ्यात समोरून एक सुसाट गाडी येताना माझ्या मित्राला दिसली। क्या बोले कि तभी एक तेज़ी से गाड़ी आते हुए मेरे दोस्त को दिखी। ती गाडी सतत हॉर्न वाजवत होती। क्या बोले वो गाड़ी लगातार उस लड़के को हॉर्न बजाते हुए आ रही थी। पण त्याच्या कानावर तो आवाज़ गेली नहीं, लेकिन उस लड़के के कान में ये आवाज़ जा नहीं रही थी, ठीक है। आता अपघात होणारच होता। एवढ्यात माझ्या तनय नावाच्या मित्राने समय चुकता दाखवून त्याला पटकन मागे ओढले। क्या बोल रहे हैं कि अब दुर्घटना होने वाली थी, एक्सीडेंट होने वाला था, लेकिन मेरे त-, तनय नाम के मेरे दोस्त ने क्या किया, उस लड़के को खींच लिया वहाँ से, ठीक है, जिसका एक्सीडेंट होने वाला था। म्हणून तो अपघात ट-, टळला। इस कारण वो दुर्घटना जो थी, जो एक्स-, जो एक्सीडेंट था वो टल गया। तनयचे कौतुक करावे तेवढे थोडेच। क्या बोले कि तनय का जितना तारीफ करो, जितनी उसका कौतुक करो वो कम है, क्योंकि उसने टाइम दिखाते हुए अपनी समझदारी दिखाई और उस लड़के को बचा लिया, ठीक है।
अब आगे चलते हैं। प्रश्न नंबर नाइन में आपको क्या है, खालील आकृतीत दिलेल्या शब्दांस विशेषण लावा। क्या बोले यहाँ पर हमें जो शब्द दिया गया उसका हमें क्या करना है, विशेषण लिखना है, एडजेक्टिव, ठीक है। पहले क्या है देखो कोबी, इसका क्या है ताजी, चवदार, चांगली, शुडी। फिर क्या है मूर्ति, इसका क्या है सुंदर, फिर क्या है ओबड़ धोबड़, जुनी, भक्कम, ठीक है। इस तरीके से आपको लिखना है। अब आगे चलते हैं प्रश्न नंबर टेन में क्या है आपको, खाली तख्ता वाचा समझून घ्या। यहाँ पे देखो नाम है, वर्तमान काल है, भूतकाल है, भविष्यकाल है, देख के आपको समझना है। नाम मतलब क्या होता है, नाउन। देखो ये वर्तमान काल आपका है, मतलब प्रेजेंट टेंस आप बोल सकते हो, टेंस पढ़े हो ना आप, ठीक है। फिर क्या भूतकाल है मतलब पास्ट टेंस, फिर भविष्य काल है मतलब फ्यूचर टेंस। ये आपको दिया गया है, सिर्फ आपको पढ़ के समझ के लेना है, ठीक है। अब चलते हैं प्रश्न नंबर इलेवन में। देखो यहाँ पर क्या है, दिलेल्या सूचनाप्रमाणे खालील वाक्यांत बदल करा। हमें यहाँ पे जो जैसा सूचना दी गई है उस हिसाब से हमें वाक्य को क्या करना है, बदलना है। पहला क्या है, रीमा सहलीला गेली, तो इसको हमें क्या करना है, भविष्य काल में, भविष्य काल में बदलना है। तो हम क्या लिखेंगे, रीमा सहलीला जाईल, ठीक है। अब सेकंड क्या है, मला आंबा आवडतो, मतलब कि मुझे आम पसंद है, तो इसका हमें क्या करना है, भूतकाल में करना है, ठीक है, मतलब कि पास्ट टेंस में। तो क्या हम लिखेंगे, मला आंबा आवडला, ठीक है। अब देखो थर्ड में आपको क्या है, थर्ड में बोले चंदा ने लाडू खाऊन संपवला, तो इसे हमें क्या करना है, वर्तमान काल में, तो कैसे हम लिखेंगे, चंदा लाडू खात आहे, ठीक है। फिर क्या है, सुभाष माझा मित्र आहे, इसे हमें क्या करना है, भूतकाल मतलब पास्ट टेंस में हम क्या करेंगे, सुभाष माझा मित्र होता, ठीक है। वंदना अभ्यास करते, हमें इसे क्या करना है, भूतकाल में, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, वंदना अभ्यास केला, वंदना ने अभ्यास केला, ठीक है। सिक्स में क्या है, संजू क्रिकेट खेळतो, क्या करना है हमें, भविष्यकाल में, तो हम क्या लिखेंगे, संजू क्रिकेट खेळेल, ओके। अब देखो प्रश्न नंबर ट्वेल्व में आपको क्या है, पूर गाव नगर बाद ही अक्षरे असणाऱ्या गावांची शहरांची ठिकाणांची नावे खालील तख्ता तख्ता लिहा, तख्त्यात लिहा। क्या यहाँ पर बोल रहे हैं हमें, हमें जगहों के नाम लिखने हैं जिसका एंड होता है पूर गांव नगर बाद से, ठीक है। जैसे गांव में क्या है, देखो मानगांव, वडगांव, शिरगांव, धरणगांव और फिर क्या है गिरणगांव। पूर में देखो हम कैसे लिखेंगे, सोलापुर, कोल्हापुर, वसमपुर, शाहपुर, पंढरपुर। नगर में हम कैसे लिखेंगे, अहमदनगर, यशवंत नगर, इंदिरा नगर, विद्यानगर, आदर्श नगर। बाद में कैसे लिखेंगे हम, औरंगाबाद, उस्मानाबाद, खुलताबाद, अहमदाबाद, दौलताबाद, ठीक है। इस तरीके से आपको लिखना है। तो यहाँ पर हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। आई होप आपको अच्छे से समझा होगा। आप इसको अच्छे से पढ़ लो, लर्न कर लो, ताकि अगर आपका टेस्ट हो तो आपके फुल मार्क्स आए। मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करो। Thank you.